दोस्तों अपनी पिछली वीडियो में हमने आपको टी बैग विजनस से जुड़ी सबी जानकारी दी थी और आज दूसरे पार्ट में हम आपको बताएंगे कि खुद से चाय पत्ती कैसे तयार कर सकते हैं पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंध तक देखें किसी वेपारी से चाय पत्ती खरीदने की जगा आप खुद से भी चाय पत्ती बना सकते हैं दरशल चाय के पौधे के पत्तों को तोरने के बाद उन पत्तों की विथरिंग ग्राइंड, सुखाना और पीष्णे जैसे प्रक्रिया से गुजरनना परता है और इन प्रक्रियाओं से गुजरने के बाद चाय पत्ती बनकर तयार हो जाती है वित्रिंग प्रक्रिया वित्रिंग प्रक्रिया के अंदर गड़ चाय के पौधों के पत्तों को 18 से लेकर 20 घंटे तक खुली जगा पर रखकर सुखाया जाता है ताकि उनके अंदर की नमी को खत्म किया जा सके इस प्रक्रिया से गुजरने के बाद चाय के पौधों की पत्तियों का रंग कौपर रंग में बदल जाता है क्रशिंग पत्तों को हवार में सुखाने के बाद उन्हें ग्राइंट किया जाता है कई कंपनियां हाथ के जरीय पत्तों को crush करती हैं तो कई कंपनियां द्वारा ये कारे rotating tables या फिर roading machine की मदद से किया जाता है सुखाना चाय के पत्तों को crush करने के बाद उनको सुखाया जाता है और हर वराइटी के पत्तों को सुखाने की प्रक्रिया अलग है जैसे कि ब्लाक टी के पत्तों को उच्छ तापमान की मदद से सुखाया जाता है ताकि ब्लाक टी की पत्तों का फ्लेवर उसमें मौझूद रहे और उच्छ तापमान में इन पत्तियों को सुखाया जाने के कारण इन पत्तियों का रंग काले रंग में तब्दील हो जाता है उलॉंग टी के पौधों को पत्ते को सुखाने की प्रक्रिया ब्लाक टी के पत्तों को सुखाने की प्रक्रिया के मुकाबले में कम समय लेती है उन लॉंग टी के पौधों के पत्तों को पहले रूज किया जाता है फिर उनको सुखाया जाता है फिर से दोबारा उनको रूज किया जाता है ग्रीन टी के पौधों के पत्तों को तोडने के 24 घंटे के भीतर ही उन्हें उबाल दिया जाता है और फिर उनको सुखाया जाता है पीसने की प्रक्रिया चाय के पौधों के पत्तों को सुखाने के बाद उन्हें मिल में भीजा जाता है और फिर मिल में उन पत्तों को पीसने का कारे की जाता है हालां कि चाय के पौधों के पत्तों को किस तरह से पीसा जाता है ये इस बात पर निर्भर करता है कि आप किस मकसद के लिए उनको बना रहे हैं जैसे कि टी बैक के अंदर बहरने वाली चैपत्ती का आकार छोटा रखा जाता है क्योंकि इस प्रकार की चाय को बनाने में कम समय लगता है और छोटी अकार की पत्ती होने की वज़ा से ये पानी या दूद में जल्द खुल जाती है Blending हर कंपनी अपने द्वारा बनाई गई चाय पत्ती को अलग स्वाद देने के लिए अपनी चाय पत्ती में कई तरह की चीज मिलाती है जैसे की इलाइची, अद्रक और लॉंग इसलिए आप अपनी चाय पत्ती को जो स्वाद देना चाहते हैं आपको उस स्वाद के हिसाब से उसमें कुछ चीजें मिलानी होगी और उन चीजों को अच्छे से चाय की पत्ती के साथ ब्लेंट करना होगा इन चीजों को मिलाने के बाद आपकी चाय की पत्ती बनकर तयार हो जाएगी चाय पत्ती के बैग में पत्ती भरने की पक्रिया एक बार जब आपकी चाय पत्ती बन पर तयार हो जाएगी तो आपको इस चाय पत्ती को टी बैग मेकिंग मशीन की मदद से फिल्टर पेपर में भरना होगा आंदोर पर एक चाय बैग में लगबग एक से लेकर चार ओंस चाय पत्ती भरी जाती है filter paper में चाय पत्ती को भढ़ने के बाद उस paper को tea bag making machine की मदद से seal किया जाता है और उस paper के साथ एक धागा जोड़ा जाता है वहीं आप चाहें तो अपने tea bag paper पर अपनी company का logo भी लगा सकते हैं हाला कि ऐसा करने के लिए आपको paper पर logo चापने वाली किसी company से संपर्क करना होगा Marketing और promotion बाजार में पहले से ही कई ऐसी company आप बेशने का कारे करती हैं और इनी company का मुकाबला आप marketing और promotion के जरीए कर सकते हैं आप अपने budget के हिसाब से marketing और promotion से जुड़े किसी भी तरीके का सहारा ले सकते हैं और logo को अपने tea bag brand की जानकारी दे सकते हैं निश्कर्श, tea bag के business को start करते समय आप चाहें तो एक या दो प्रकार की variety वाली tea के bag बना कर उने बेच सकते हैं महीं जैसे ही आपको ये business अच्छे से चलने लगे तो आप अन्य तरह की variety वाली चायपत्ती को भी tea bag के जरीए बेच सकते हैं ओकी credit, business ओकी है